आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि icon star business से आप एक नया Retailer Distributor कैसे जो है क्रिएट कर सकते हैं, बना सकते हैं और साथ ही उनका जो पासवर्ड है, कभी-कभी अगर कस्टमर भूल जाता है अपना पासवर्ड तो उसको कैसे रीसेट करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम देखेंगे कि जो एक नया रिटेलर हो या Distributor किसी को बनाना हो icon star से तो हम कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम icon star business पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर हमारा डैशबोर्ड जो है कुछ इस तरह से हमारा दिखेगा। तो हम सबसे पहले जो है यहाँ पर जो पैनल हमारा जो लिखा हुआ है तो पैनल पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारा जो है कुछ इस तरह से डैशबोर्ड हमारा खुलेगा, जैसे कि ऐड यूजर्स दिखाई दे रहा है, क्रेडिट दिखाई दे रहा है, मास्टर लिस्ट दिखाई दे रहा है। तो हमारा यहाँ पर जो है सब लिस्ट जो है जारी दिख रहा है और साथ ही हमारा retailer list, distributor list, master distributor list दिख रहा है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक रिटेलर या Distributor बनाने के लिए ऐड यूज़र पर क्लिक करेंगे। ऐड यूज़र पर क्लिक करने के बाद हम आ, सबसे पहले देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हमारा सेलेक्ट यूज़र टाइप पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो है हमारा यहाँ पर कुछ इस तरह से डैशबोर्ड दिखाई देगा, जैसे कि आपके नीचे यहाँ पर जो है Distributor और रिटेलर शो करेगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर अगर आप किसी को रिटेलर बनाना हो तो आप रिटेलर पर क्लिक करेंगे। रिटेलर पर जैसे ही क्लिक करेंगे वो आपको ऊपर शो करने लगेगा रिटेलर। उसके बाद उसके नीचे जो है यूज़र आईडी, यूज़र आईडी में आपको क्या डालना है, कस्टमर का मोबाइल नंबर। और जो है कस्टमर का मोबाइल नंबर डालने के बाद उसके नीचे जो है नाम, तो कस्टमर का जो फुल नेम है वो डालना है। फिर उसके नीचे है जो है सेम मोबाइल नंबर जो आपने यूज़र आईडी में डाला था वही मोबाइल नंबर यहाँ डालना है। उसके बाद एड्रेस, एड्रेस में उसके गांव, विलेज या फिर जो है ज़िला, कुछ भी आप डाल सकते हैं। और उसके नीचे आप डाल सकते हैं उनका जीमेल आईडी, जो कि कुछ इस तरह से अगर यहाँ पर है आपका तो अपना जीमेल आईडी या फिर कस्टमर का जीमेल आईडी डाल सकते हैं। डालने के बाद कस्टमर का जो है यहाँ पर वेरीफाई कर सकते हैं। सबमिट, सबमिट जैसे ही करेंगे आपका जो है सक्सेस हो जाएगा और कस्टमर के मोबाइल नंबर पर आईडी पासवर्ड और जो है उनके जीमेल आईडी पर भी उनका आईडी पासवर्ड प्राप्त हो जाएगा। साथ ही आपको बता रहे हैं कि अगर कोई रिटेलर आपका जो है कभी बना है और उसने जो है कभी यूज नहीं किया या फिर पासवर्ड भूल गया है तो उसको कैसे रीसेट करेंगे। तो सबसे पहले आप रिटेलर लिस्ट पर जाएंगे। रिटेलर लिस्ट पर जाने के बाद जो है आपको कुछ इस तरह से डैशबोर्ड शो करेगा। जितने भी आप रिटेलर बनाए होंगे अपने एरिया में तो वो इस तरह से शो करेगा। अगर आपको उस कस्टमर का फॉरगेट पासवर्ड करना है, यानी कि कस्टमर पासवर्ड भूल चुका है, तो आप जो है यहाँ पर जो शो कर रहा है हमारा यहाँ पर जो फॉरगेट पासवर्ड है तो हम उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो हमारा सौ, सौ में है इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारा देखिए इस तरह से कुछ दिखाई देगा। यहाँ पर जैसे हम यस करेंगे उसके बाद जो है उस कस्टमर का फॉरगेट पिन हो जाएगा और पासवर्ड जो है और कस्टमर का नया पासवर्ड उसके मोबाइल या जीमेल आईडी पर तुरंत ही प्राप्त हो जाएगा।